नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर चक्षु। अगर gelsemium से आपको फ़ायदा उठाना है तो पांच मिस्टेक्स अवॉइड करनी बहुत ज़रूरी हैं। वो कौन सी मिस्टेक्स हैं अगर आप नहीं जानेंगे तो दवा फ़ायदा कैसे करेगी? तो इसलिए रिक्वेस्ट है वीडियो को पूरा देखिए, गलतियों को समझिए, गलतियों को मत दोहराइए और gelsemium से पूरा लाभ पाइए। तो जो पहली मिस्टेक हम लोग करते हैं gelsemium को इस्तेमाल करते समय वो ये कि हम नहीं जानते gelsemium किस पेशेंट को सूट करेगी। देखिए, आपके घर के आसपास, आपकी फैमिली के अंदर, आपके नोन में कुछ ऐसे patients होंगे जो कि बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं, बहुत ज़्यादा नर्वस होते हैं। छोटी से छोटी बात उनको जो है घबराहट पैदा कर देती है। जैसे कि कोई सडन एक्साइटमेंट की बात, हमें कहीं जाना है, किसी से मिलना है, या बाई चांस कि हमने उनसे कह दिया भाई आपको एक दो, दो मिनट के लिए माइक संभालना है, या बाई चांस कि हम कुछ नहीं तो हमें सिर्फ एक पब्लिक गैदरिंग के अंदर या किसी शादी में जाना है, किसी से मिलना है, किसी भी चीज़, ऐसी कोई चीज़ जो सडन एक्साइटमेंट या सडनली हमने पेशेंट को बताई और उसके बाद हमारा पेशेंट जो है वो सडन एक्साइटमेंट की वजह से परेशान हो रहा है, घबराहट पैदा हो रही है, एक एंटिसिपेशन काइंड ऑफ कंडीशन आ जा रही है, और उसके बाद फिर पेशेंट को ऐसी कंडीशंस की वजह से कोई कर-, बुरी खबर मिल जाए तो यहाँ पर क्या चीज़ें आएंगी, चार बेसिक सिम्टम्स आएंगे। नंबर वन is dizziness यानी चक्कर आना, नंबर टू is dullness यानी सुस्ती आना, नंबर थ्री is drowsiness यानी बिल्कुल पड़े रहने की इच्छा करना, एंड नंबर फोर is trembling. तो जब ये चार काइंड ऑफ सिम्टम्स मिले, घबराहट मिले, nervous kind of a patient मिले, तो ये मान के चलिए कि एंग्जाइटी की कंडीशन पैदा होने के बाद ऐसे patients के लिए gelsemium is most suited. तो कौन से ऐसे patients हैं? फीमेल्स, यंग यंग patients जो कि मतलब आप मान के चलें अपने ट्वेंटीज़ या थर्टीज़ की एज में है, और छोटे बच्चे। तो ऐसे लोगों को एग्ज़ाम फोबिया भी हो सकता है, ऐसे लोगों को मीटिंग फोबिया भी हो सकता है, ऐसे लोगों को स्कूल जाने से पहले का जो डर होता है, स्कूल फोबिया, ऑफिस फोबिया, मतलब कोई भी ऐसी चीज़ जो कि उनके हिसाब से उनके लिए एक सडन एक्साइटमेंट पैदा कर सकती है, either in a positive way और इन अ नेगेटिव वे, यानी गलत तरह से भी और सही तरह से भी। तो उन तरह के patients के लिए gelsemium एक most suited kind of remedy है। अगर आप इसे थोड़ा सा पैथोलॉजिकली या मतलब दवा, बीमारी के हिसाब से लेके चलें तो समझिए कि देखिए, जब भी किसी ऐसे पेशेंट के अंदर नसों की परेशानी होने लग जाए, यानी पेशेंट सेंसिटिव भी है और संग में उसे नसों की प्रॉब्लम भी शुरू हो रही है, तो यहाँ पर gelsemium एक बहुत ही बढ़िया सूटेड मेडिसिन है उस पेशेंट के लिए। अब दो खास बातें और हैं, समझिए कि ऐसे पेशेंट को ओपन एयर, खुली हवा में बहुत अच्छा महसूस होगा, उसे बेहतर लगेगा। एक क्लोज्ड रूम, खासकर ऐसा कमरा जिसमें सीलन हो या सीलन वाला मौसम हो या बरसाती मौसम हो, वो ऐसी जो, जो टाइप का जो एनवायरनमेंट है ना, वो पेशेंट को बिल्कुल भी सूट नहीं करता है।
तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि पहली गलती क्या है कि हम ये नहीं जानते कि कौन से पेशेंट को ये दवा सूट करती है, बस केवल लक्षण के आधार पर किसी भी मरीज को हम लोग देने लग जाते हैं। देखिए, दूसरी गलती जो यहाँ पर हम लोग करते हैं वो है नसों के लेके कि भाई हम जानते हैं कि gelsemium नसों की एक बहुत अच्छी दवा है, तो हम जब भी किसी मरीज को नसों की परेशानी होती है हम आंख बंद करके gelsemium देना शुरू कर देते हैं। ऐसा नहीं है। देखिए, हमारी बॉडी के अंदर दो तरह की नर्व्स होती हैं। एक होती है सेंसरी, जिसका काम है शरीर से सेंसेशन को लेके जाना ब्रेन तक, और दूसरा जब वो ब्रेन उस चीज़ को प्रोसेस करता है तो हमारा शरीर जो रिएक्शन शो करेगा वो शो करेगा मोटर नर्व्स के थ्रू। तो हमारे हाथ का चलना, आंख का फड़कना, मुंह का चलना, तो इस तरह के सारे एक्शंस के लिए हमारी मोटर नर्व्स रिस्पॉन्सिबल हैं। तो जब भी हमारी मोटर नर्व्स का इन्वॉल्वमेंट हो और उसमें पैरालिसिस होने लग जाए, न्यूरैल्जिया होने लग जाए और इस तरह की कंप्लेंट्स हों कि मरीज को अब डेबिलिटी आने लग जाए, यानी शरीर में बिल्कुल एकदम से कहते हैं ना शरीर गिरने लग जाए, तो यहाँ पर ऐसी नर्व इन्वॉल्वमेंट डिजीजेस के लिए gelsemium एक बहुत अच्छी दवा है। तो कौन सी ऐसी कंडीशंस हैं? पैरालिसिस, कि भाई शरीर में मोटर नर्व्स का पैरालिसिस हो गया। कौन कौन सी नर्व्स हो सकती हैं? वो आँख की नर्व हो सकती है, यानी आँख की विजन वाली नर्व्स हो सकती हैं, आँख की मसल्स की नर्व हो सकती हैं और पलक की नर्व्स हो सकती हैं, आपके मुंह के आसपास की नर्व्स हो सकती हैं, फेशियल नर्व्स हो सकती हैं, हाथ की, पैर की, सेंसरी ऑर्गन्स की नर्व्स हो सकती हैं, है ना। तो खासकर स्पेशली जो हमारी आई नर्व्स हैं उनके लिए gelsemium is a very good remedy. और इसके अलावा हमारी बॉडी में जितनी मोटर नर्व्स हैं उनके पैरालिसिस के लिए भी ये जो gelsemium है एक बहुत अच्छी दवा है। अब चाहे वो थ्रोट ही क्यों ना हो, एक्सट्रीमिटीज़ क्यों ना हो, ईयर, आई, नोज, है ना, तो इस तरह के हमारे मैक्सिमम सेंसरी ऑर्गन्स जो कि एक मोटर रेस्पॉन्स शो करते हैं, एक सेंसेशन लेने के बाद और एक रिएक्टिविटी हमारा शरीर शो करता है, उन सभी के पैरालिसिस के लिए gelsemium एक बहुत ही अच्छी दवा है। इसके अलावा न्यूरैल्जिया, अब इन्हीं सब एरियाज में उन नसों में पैरालिसिस से पहले क्या हो, दर्द शुरू हो जाए, न्यूरैल्जिया चालू हो जाए और हमारे शरीर में ट्रेम्बलिंग चालू हो जाए, राइट। तो ऐसी कंडीशंस में gelsemium एक बहुत अच्छी दवा है। तो जब भी आपको नसों के पेशेंट में gelsemium को यूज़ करना है तो पहले तो देखिए कि क्या वो सिम्टम आपके पेशेंट से मैच कर रहे हैं जो मैंने पहले बताए, और फिर जो नर्व्स हैं उसमें कौन सी वाली नर्व्स इन्वॉल्वमेंट है। तो यानी पार्किंसंस का केस हो या फिर हमारा मोटर न्यूरॉन डिजीज का केस हो, एक जनरल न्यूरैल्जिक वीकनेस ही क्यों ना हो या जनरल न्यूरैल्जिक पेन ही क्यों ना हो, इन सभी तरह की कंप्लेंट्स में gelsemium एक सूटेड दवा है उस पेशेंट के लिए जिसके बारे में मैंने पॉइंट वन पहली मिस्टेक में आपको बताया था। अब आ जाइए तीसरी गलती के ऊपर। तीसरी गलती क्या है कि जब भी आपको gelsemium नाम की दवा यूज करनी है तो आपको अपने पेशेंट को कॉफ़ी बिल्कुल नहीं देनी है, आपको ऐसा पेशेंट जो है वो बार बार स्टिमुलेंट लेने की कोशिश करेगा अपने शरीर को ठीक रखने के लिए या अपनी उस एंजाइटी को ओवरकम करने के लिए। कौन सा स्टिमुलेंट ले सकता है? वो अल्कोहल ले सकता है, वो तंबाकू ले सकता है, वो स्मोकिंग कर सकता है। तो आपको ऐसे पेशेंट को अवॉइड करना है कि वो अल्कोहल ना ले, स्मोकिंग ना करे, तंबाकू ना खाए। अगर वो तीनों चीज़ें करेगा gelsemium देने का कोई फ़ायदा नहीं, gelsemium असर नहीं दिखाएगी। कॉफ़ी इसलिए मना करी जाती है because caffeine है, वो भी एक स्टिमुलेंट है, नर्व इसको स्टिमुलेट करता है, इसलिए gelsemium इस्तेमाल करते समय कॉफ़ी यूज़ नहीं करनी, अल्कोहल नहीं लेना, तंबाकू नहीं खाना, स्मोकिंग नहीं करनी। अब देखिए जो यहाँ पर चौथी बात है वो ये कि सेल्फ मेडिकेशन में कई बार लोगों को नहीं पता कि gelsemium के संग में हमें कौन सी दवाइयाँ नहीं खानी है। देखिए अगर आप homeopathic medicine ले रहे हैं, डॉक्टर ने homeopathic medicine प्रिस्क्राइब करी हैं, तो जब तक डॉक्टर का रिकमेंडेशन ना हो gelsemium के संग में एकोनाइट, आर्सेनिकम एल्बम और नक्स वोमिका, ये तीन दवाइयाँ बिल्कुल भी यहाँ यूज़ करें। ये तीनों दवा gelsemium की एंटीडोट रेमेडीज़ हैं, यानी gelsemium के असर को कम कर देती हैं, ख़त्म कर देती हैं। ठीक, तो gelsemium से फ़ायदा चाहिए अगर एंटीडोट दवा संग में ले लेंगे सेल्फ मेडिकेशन में, चाहे भले ही सेफर डोसेज में ले रहे हो, लेकिन भैया एंटीडोट तो है, तो gelsemium काम ही नहीं करेगी। अब ये गलती इसलिए करते हैं क्योंकि आपको पता नहीं, किसी डॉक्टर ने बताया नहीं और आपने सेल्फ मेडिकेशन में सिम्टम देखकर gelsemium खा ली। क्या इसके अलावा कोई और भी एंटीडोट है? बिल्कुल हो सकता है। जो जनरल एंटीडोट्स होते हैं homeopathy के अंदर, कैम्फर एंड सीपिया, है ना, ये दवाइयाँ भी जो है एंटीडोट कर सकती हैं। तो इसलिए रिक्वेस्ट है कि जो पांच दवाइयाँ हैं, कौन कौन सी हो गई? Aconitum napellus, arsenicum album, nux vomica, sepia and camphor. ये पांच दवाइयों को अगर आप सेवन कर रहे हो तो gelsemium बिल्कुल भी ना इस्तेमाल करें। That is the most important thing, ताकि gelsemium असर तो दिखाए, नहीं तो असर ही नहीं दिखाएगी। अब यहाँ पर देखिए जो पांचवी गलती है ना, वो है डोसेज को लेकर, रिपीटिशन को लेकर, पोटेंसी को लेकर। पहली बात समझ लीजिए, gelsemium जितनी कम पावर में इस्तेमाल करें, पोटेंसी में इस्तेमाल करें, उतने बेटर रिजल्ट शो करती है। तो हमेशा माना जाता है कि gelsemium को सेल्फ मेडिकेशन में सेफर डोसेज में लेना चाहते हैं और लंबे समय तक इस्तेमाल करना हो, because देखो पैरालिसिस की कंडीशन हो, चाहे मोटर न्यूरॉन डिजीज हो, चाहे पार्किंसोनिज्म हो, चाहे न्यूरैल्जिया हो, ये कंप्लेंट एक दिन में ठीक होने वाली नहीं है, कुछ समय लगता है। आप खुद समझदार हैं, जादू की अपेक्षा ऐसे केसेस में नहीं करनी चाहिए। मैजिक आएगा लेकिन कुछ समय के बाद आएगा, नसों का मामला है। तो अगर हम मान के चलें मिनिमम 90 डेज भी हमें यूज़ करनी है, तो सेल्फ मेडिकेशन में डॉक्टर से बात नहीं करी, एलोपैथिक दवा हमारी चल रही है, जो कन्वेंशनल ट्रीटमेंट है वो हम ले रहे हैं और एड ऑन में homeopathy ले रहे हैं, तो यहाँ पर gelsemium को 30 पोटेंसी से ज़्यादा बिल्कुल भी यूज़ नहीं करेंगे आप।
30 पोटेंसी यूज़ करें, दिन में दो बार तीन बार के हिसाब से यूज़ करें, मोर देन सफिशिएंट है। ज़्यादा लंबे समय तक यूज़ करनी हो, दिन में दो बार ही इसकी मैक्सिमम डोसेज होनी चाहिए, प्लीज़ मेक श्योर, है ना। तीन बार पे तब जाएं जब एक शॉर्टर ड्यूरेशन के लिए यूज़ करनी है। अगर सपोज करिए सडनली एक्साइटमेंट हो रहा है, कोई दिक्कत हो रही है, कोई एंग्जाइटी हो रही है, और ऐसे में उस तरह के सेंसिटिव पेशेंट में सडनली कंट्रोल करने के लिए चाहिए, फॉर एग्जांपल एग्जाम फोबिया हो रहा है या ऑफिस फोबिया हो रहा है, मीटिंग फोबिया हो रहा है, तो gelsemium 30 को पंद्रह पंद्रह मिनट के इंटरवल पर दो दो बूंद दवा आप ले सकते हैं और आपको मैक्सिमम फोर डोसेज में इंप्रूवमेंट आ जाएगा, आपसे आप बंद कर दीजिए। तो दिस इज हाउ कि आपको इमरजेंसी में gelsemium यूज़ करनी है और लॉन्ग स्टैंडिंग केसेस में लंबे समय तक gelsemium यूज़ करनी है। अब पावर की बात हो गई, अब समझ लीजिए लेनी कैसे चाहिए gelsemium. सबसे बढ़िया तरीका है gelsemium 30 अगर यूज़ करना चाहते हैं पिल्स में यूज़ करिए। मैं आपको पहले बोल रहा हूँ पिल्स को अपने संग में कैरी करना प्रॉब्लमेटिक नहीं होता है, आप आराम से अपने संग लेके जा सकते हैं। और एंग्जाइटी कंडीशंस में अगर आपने सपोज चाल तीस नंबर की ग्लोब्यूल्स आपने ले रखी हैं, दो ग्राम की एक बॉटल आपके पास है, तो आप इमरजेंसी में उसको लगातार भी अगर यूज़ करेंगे ना तो भी आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, मेडिसिन खत्म नहीं होगी। दूसरी बात, ओवर डोसेज नहीं होगी gelsemium की। तो पिल्स में यूज़ करना इमरजेंसी कंडीशन में ज़्यादा बेटर है। अगर सपोज करिए नर्व्स न, नसों का पेशेंट है, पार्किंसोनिज्म का केस है, मोटर न्यूरॉन डिजीज़ का केस है, पैरालिसिस का केस है, तो ऐसी कंडीशन में सबसे बढ़िया तरीका है एक चम्मच पानी में दो बूंद दवा gelsemium की मैक्सिमम आप इस्तेमाल करें, पेशेंट को पिला दें, ईजिली पेशेंट पी भी लेगा, उनको प्रॉब्लम भी नहीं आएगी और दवा भी बॉडी के अंदर चली जाएगी, तो रिएक्टिविटी बहुत अच्छी आएगी। तो डोसेज कितनी बूंदें यूज़ करनी चाहिए एट मैक्सिमम? पानी में यूज़ करेंगे तो दो बूंद, पिल्स में यूज़ करेंगे तो जितनी पिल्स हैं उसके हिसाब से उन्हें गीला करने के लिए मैक्सिमम टेन ड्रॉप्स दवाई मोर देन सफिशिएंट हो जाती है। बाकी डिपेंड करता है कि भाई आपने नंबर ऑफ पिल्स कितनी ली है। देने का तरीका, व्हीकल कौन सा होना चाहिए, सूटेबल व्हीकल है इमरजेंसी कंडीशन के लिए पिल्स यानी गोलियां। और अगर ऐसा पेशेंट है जो कि बेडरिडन है या पैरालिटिक वीकनेसेस हैं या हम जल्दी असर देखना चाहते हैं तो हम किस में देंगे, पानी में। कितना पानी लेंगे, एक चम्मच पानी। कौन सी चम्मच, खाने वाली चम्मच यानी टेबल स्पून, ठीक। तो this is the right way of giving gelsemium. अब कुछ लोग कहते हैं भाई मदर टिंचर हमें यूज़ करना था कि मदर टिंचर यूज़ करने में मुझे कोई दिक्कत नहीं है, पर मैं आपसे कहूँगा सेल्फ मेडिकेशन में थर्टी एक सेफर डोसेज है। मदर टिंचर डॉक्टर के रिकमेंडेशन पे लें तो ही ज़्यादा बेटर, ज़बरदस्ती अपने आप लेंगे तो देखिए क्रूड ड्रग है, फ़ायदा तो करेगी लेकिन अगर ज़्यादा मात्रा में ले ली तो नुकसान पहुंचा सकती है। तो इसलिए बेटर है कि अगर आपको दवा के बारे में नहीं पता, आपने पढ़ लिया, सुन लिया, कैसे भी तरह से आप इस्तेमाल करने के बहुत इच्छुक हैं, थर्टी पोटेंसी सेफ पोटेंसी है। तो आई होप कि मैंने इस वीडियो में जो पांच मिस्टेक्स आपको बताई है ना, अगर आप उन पांच मिस्टेक्स को अवॉइड करेंगे तो gelsemium पक्का आपको फ़ायदा करेगी, रिजल्ट्स आपको ज़रूर मिलेंगे, लंबे समय तक आप यूज़ कर पाएंगे, इमरजेंसी में भी यूज़ कर पाएंगे, कोई साइड इफेक्ट्स नहीं मिलेंगे, किसी भी तरह से आपको बोलना नहीं पड़ेगा कि homeopathic medicine काम नहीं करती। और यही मेरा उद्देश्य है इस वीडियो को बनाने का।
तो आई होप बातें क्रिस्टल क्लियर थी, टू द पॉइंट थी, समझ में आई हैं। मेरे लिए थम्स अप देना बहुत ज़रूरी है, रिक्वेस्ट है, ज़रूर दीजिए। पहली मुलाकात है, चैनल पर पहली बार आए हैं, सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। आगे भी ऐसी अच्छी वीडियोस आपको मिलती रहेंगी। मेरी तरफ से नमस्कार, थैंक यू।